गाइस Instagram की डीपी से लेके व्हाट्सएप के प्रोफाइल पिक्चर तक हमको अपनी फ़ोटो को अक्सर सर्कल के शेप में कट करना पड़ता है, लेकिन हमें पता नहीं है कि अपनी इस फ़ोटो को किस तरीके से सर्कल के शेप में crop करेंगे। तो गाइस आप देख पा रहे होंगे हमारी जो जो फ़ोटोज़ दिख रही होंगी आपको, ये सब सर्कुलर के फॉर्म में है, ठीक है। लेकिन ये जो Photo है मेरी ओरिजिनल थी, इसको मैंने सर्कल के फॉर्म में कैसे crop किया है वो गाइस आज की इस video में जानेंगे। किसी भी Photo को सर्कल के शेप में कट करने के लिए हमारे पास कोई भी Photo एडिटिंग का ऐप होना चाहिए। आपके पास कोई भी ऐप हो सकता है। अगर आपके पास कोई ऐप नहीं है तो फिर आप चाहो तो प्ले स्टोर से सर्कल कटर नाम का ऐप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास कोई भी Photo एडिटर ऐप नहीं है तो आप ये इस ऐप का यूज़ कर सकते हो। मैं नॉर्मल अपने Photo एडिटर का यूज़ करके आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपनी Photo को crop कर सकते हो सर्कल के फॉर्म में। गाइस मेरे पास जो Photo एडिटर ऐप है मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। ये मेरे पास है Photo एडिटर, तो इसको मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं कोई भी Photo को अपने चूज़ कर लूँगा जिस Photo को मुझे सर्कल के शेप में कट करना है। सो गाइस मैं इस Photo को चूज़ कर लेता हूँ और गाइस इसको जब हम स्क्रॉल करेंगे तो सबसे लास्ट में यहाँ पे crop फ्री का ऑप्शन आएगा। यहाँ से मैं crop फ्री में आ जाऊँगा और देखिए यहाँ पे ये जो है, ये जो हमारी Photo है सर्कल के शेप में, यहाँ से हम इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। अब जहाँ से भी आपको लेकर के जहाँ तक कट करना है वहाँ से आप कट करिए और ये देखिए आपकी जो Photo है ये सर्कल के शेप में आ गई है। तो गाइस कुछ इस आसानी से आप अपनी Photo को सर्कल के शेप में कट कर सकते हो और इसे डाउनलोड कर सकते हो। आप देख रहे हैं जो हमारी Photo थी ये सर्कल के शेप में यहाँ आ चुकी है। I hope guys आपको ये video बहुत पसंद आई होगी। अगर video आपको पसंद आई तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है या डाउट है तो मुझे comment कर सकते हैं। साथ ही मुझे Instagram पे फॉलो करके वहाँ पे भी मैसेज भेज सकते हैं। तो गाइस आज के इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। भारत माता की जय।